Good morning student, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपको हाई स्कूल और इंटर की इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दूंगा जो आप सुनकर हैरान रह जाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। बहुत से स्टूडेंट लगातार हमसे ये पूछ रहे हैं कि सर जो हाई स्कूल और इंटर के जो एग्ज़ाम होने वाले हैं उनमें क्या बदलाव हुआ है। तो स्टूडेंट मैं आपको बता दूं कि अब की बार कुछ ऐसे बदलाव हुए हैं जो आप देख के सुन के चौंक जाओगे। तो इस वीडियो को पूरी देखना है और ध्यान से सुनना है। मैं आपको बता दूं कि जब से कोरोना काल आया था और दो हज़ार बीस और इक्कीस के जो हाई स्कूल और इंटर के एग्ज़ाम हुए थे वो ऐसे हुए थे कि बच्चे जो बच्चों ने अभी तक एग्ज़ाम नहीं दिए होंगे, बीस में तो बिना एग्ज़ाम दिए बच्चे पास हो गए, इक्कीस में भी लगभग ऐसे ही हुआ था। अब इसी के बेस पे स्टूडेंट हमसे पूछ रहे हैं कि सर अब की बार क्या एग्ज़ाम किस टाइप से होने वाले हैं। तो स्टूडेंट मैं आपको बता दूं जो हाई स्कूल और जो इंटर के एग्ज़ाम हैं वो अब की बार बीस और इक्कीस से हटके होने वाले हैं। क्यों? क्योंकि जैसे कि दो हज़ार बाईस में शुरुआत में पता चल रहा थी कोरोना फिर से आ रहा है, लेकिन उसकी फरवरी में ही कमर टूट गई और वो पूरी तरह ख़त्म हो चुका है हो चुका है। और आयोग ने इसी के बेस पे डिसीजन लिया है कि जो हाई स्कूल और जो इंटर के एग्ज़ाम होंगे वो जो दो हज़ार बीस से पहले हुआ करते थे सेम वही प्रोसीजर होगा। अब स्टूडेंट जो अपने माइंड में ये बैठे हैं कि एग्ज़ाम किस टाइप का आएगा, तो स्टूडेंट एग्ज़ाम दो हज़ार बीस से जैसे एग्ज़ाम होते थे वैसे ही आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं। बस आपको जो तीस नंबर का जो हाई स्कूल वालों को बोनस पॉइंट है वो वैसे ही रहेगा, लेकिन इंटर वालों को सतर्क रहने की ज़रूरत है। क्यों? क्योंकि अब की बार जो हाई स्कूल और इंटर के जो एग्ज़ाम बताए जा रहे हैं वो काफ़ी टफ आ सकते हैं। क्यों? और ये उन्हीं के लिए अच्छी बात है जिनके जिनकी तैयारी अच्छी होगी उन्हीं का ही एग्ज़ाम बेस्ट जाएगा। और जिन स्टूडेंट ने हाई स्कूल और इंटर को हल्के में लिया है तो अब की बार वो हल्के में नहीं लें। क्यों? क्योंकि अब की बार जो हाई स्कूल और इंटर के जो एग्ज़ाम आएंगे वो परीक्षा हार्ड होने वाली है। तो आपको सतर्क रहना है, एग्ज़ाम की तैयारी अच्छे से करें। आपके पास पूरा पूरा एक महीना है, एक महीने के अंदर आप अपनी तैयारी को तेज करें और अच्छे से तैयारी करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।